नमस्ते दोस्तों, मैं पायल मेहता आप सभी का स्वागत करती हूँ मेरे YouTube channel Mysticshakti Aura में। आज हम बात करेंगे manifestation के ऊपर, आज हम बात करेंगे Lions Gate Portal के ऊपर और इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ step by step guidance share करने वाली हूँ एक ऐसे इफेक्टिव पावरफुल manifestation ritual के बारे में जो आप 8 अगस्त को आसानी से कर पाएंगे। क्या है ये पोर्टल, आइए जानते हैं, लेकिन उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए, सभी के साथ शेयर कर दीजिए और अगर आपने मेरे यूट्यूब चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर दीजिए। इस चैनल पे हम बात करेंगे न्यूमरोलॉजी के बारे में, अकल्ट साइंस के बारे में, सेल्फ लव manifestation के बारे में। आइए आगे बढ़ते हैं, जानते हैं Lions Gate Portal आखिर है क्या, उसकी क्या सिग्निफिकेंस है और हमें 8 अगस्त को ऐसा क्या करना है जिससे कि हमारी एनर्जी यूनिवर्स की एनर्जी के साथ अलाइन हो जाए और हम वो सब कुछ आसानी से manifest कर पाए जो हम चाहते हैं। Lions Gate Portal 28 जुलाई को ओपन हो गया है, 12 अगस्त को ये पोर्टल बंद होगा। 8 अगस्त को इसकी एनर्जी पीक लेवल पे होगी क्योंकि जो ब्राइटेस्ट स्टार सीरियस है वो अलाइन होता है सन इन लियो के साथ। इस अलाइनमेंट के कारण यूनिवर्स की manifestation पावर, abundance की पावर बहुत ज्यादा एनहांस हो जाती है और जब हम हमारी एनर्जी यूनिवर्स के साथ अलाइन करते हैं तो हमारी manifestation स्पीड अप हो जाती है बहुत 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 गुना ज्यादा। इसलिए हम सभी को 8 अगस्त को ये manifestation ritual करनी है, किसी को भी मिस नहीं करना है। अपने आप को पूरी तरह से आप प्रिपेयर कर दीजिए। तो 8 अगस्त ये जो पोर्टल है ये 8 8 का पोर्टल है। न्यूमरोलॉजी में नंबर 8 का बहुत बड़ा सिग्निफिकेंस है। नंबर 8 डिनोट करता है abundance को, manifestation को। जब हम बात करते हैं 8 अगस्त की, ये ईयर में ऐसा क्या स्पेशल है, क्योंकि Lions Gate Portal तो हर ईयर आता है, इस ईयर में क्योंकि ये ईयर भी तो 8 का है 2024, तो इसकी एनर्जी मल्टीप्लिकेशन में होगी। साथ ही साथ 8 अगस्त थर्सडे को आ रहा है और क्योंकि ये जो स्टार सीरियस है इसकी जो क्वालिटीज है वो जुपिटर की क्वालिटीज होती हैं, जुपिटर का दिन ही आ रहा है, तो और ज्यादा इसमें जो है एनहांसमेंट हो गया है। मतलब सब जगह पे मल्टीप्लिकेशन है और यूनिवर्स हम सभी को ये मैसेज दे रही है कि ये जो टाइम है ये बहुत ही ऑस्पिशियस टाइम है, जो भी हम manifest करना चाहते हैं हम उसे आसानी से manifest कर पाए। तो हमें इतनी ही अंडरस्टैंडिंग रखनी है, इतना हमारे लिए सिंपल होना चाहिए इसका लॉजिक हमारे दिमाग में कि ये बहुत ही पावरफुल दिन है, एक ब्यूटीफुल अलाइनमेंट है यूनिवर्स में। और क्योंकि यूनिवर्स हमें बता रही है कि अलाइनमेंट किसकी है, नंबर 8 की है, थर्सडे को है, जुपिटर की क्वालिटीज हैं, manifestation की बात हो रही है, तो हमें भी अपने आप को उसी तरह से अलाइन करना है, साइंस से, सिंबल से, कलर से, राइट। और सबसे ज्यादा मैटर करता है आपके थॉट्स, आपकी बिलीफ, आपके इमोशंस, आपकी एनर्जी। तो आइए स्टार्ट करते हैं। आपको करना क्या है, क्या लेके आना है, क्या-क्या चीज आपके पास होनी चाहिए। 8 अगस्त थर्सडे का दिन है, मैंने ऑलरेडी बोल दिया जुपिटर की क्वालिटीज है, इसलिए हम येलो पेपर ले लेंगे। येलो पेपर वैसे भी manifestation का कलर माना जाता है, manifestation का पेपर माना जाता है। जुपिटर की यानी गुरु की इसमें बड़ी कृपा होती है। हम ले ही रहे हैं ना, सपोर्ट ही ले रहे हैं, क्योंकि 8 नंबर है, इन्फिनिटी का साइन है। 8 अगर आप उल्टा कर दीजिए, इस तरीके से लिख दीजिए, तो ये देखिए ये 8 है, पर इसको मैंने ऐसे कर दिया तो ये इन्फिनिटी बन गया। तो इन्फिनिटी आपको यहाँ पे इन्फिनिटी का साइन लिखना है और रेड पेन यूज करिए manifestation के लिए, येलो पेपर लीजिए, इन्फिनिटी का साइन बनाइए, अपना नाम, अपना डेट ऑफ बर्थ जरूर लिखिए, क्योंकि इसमें इससे आप कनेक्ट होते हैं अपने आप के साथ। लेकिन इससे पहले आपको जब आप बैठ रहे हैं इसको करने के लिए, तो आपकी होगी तैयारी, आपके पास रेड पेन और येलो पेपर होना चाहिए, आपकी तैयारी होगी। फिर जो है आपको थर्सडे के दिन इसको या सुबह 8 बजे अगर आप कर सके तो बहुत ही अच्छी बात है, आप ना कर पाए तो शाम के 8 बजे भी इसको कर सकते हैं। आप जब भी करें, आप मेक श्योर करें कि आप एक शांत जगह पे बैठे हैं, कोई भी आपको डिस्टर्बेंस नहीं है, कोई डिस्ट्रैक्शन नहीं है। अपने आप को पहले पूरी तरह से तैयार कर दीजिए, ऐसे नहीं कि आपने लिख लिया है ना। तो पहले आप क्या करेंगे, पहले आप जो है अपने आप को स्ट्रेट अब बैठना है, आपको अपने आप को रेडी करना है। तो सच स्ट्रेट स्ट्रेट इससे बैठना है, जब आपकी स्पाइन स्ट्रेट होती है तो आप रिसीविंग मोड में होते हैं। आप अगर इस तरह से बैठे हैं, ऐसे बैठे हैं, तो आप वो पोजीशन में ही नहीं है, वो अलर्टनेस में ही नहीं है जिससे कि आप एनर्जी रिसीव कर पाए। तो keep your spine straight, take some deep breaths and relax yourself completely. अपने आप को एकदम ढीला छोड़ दे, अपने शरीर को, अपने मन को पूरी तरह से रिलैक्स होने दीजिए। एक अच्छा सा एम्बियंस क्रिएट करें। आप कैंडल्स लगा सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे देखिए कैंडल्स लगा दी है, मेरे यहाँ पे क्रिस्टल ट्रीज भी पड़े हैं, मेरे यहाँ पे कुछ प्लांट्स भी हैं। तो ये सारी चीजों से क्या होती है, पॉजिटिव एनर्जी एनहांस हो जाती है। जरूरी नहीं हो नहीं है कि आपके पास ये सारी चीजें हो, लेकिन अगर हो तो बहुत अच्छी बात है। अपने जो भी क्रिस्टल्स है अपने पास रखें, अपने कैंडल्स, अगर कोई अच्छी सेंटेड कैंडल्स है आप उनको जला सकते हैं और बहुत ही अच्छा माहौल बना सकते हैं। कोई अगर मंत्रा है जो आप लगाना चाहते हैं जिससे आप कनेक्ट होते हैं, जिससे आपकी बहुत बिलीफ जुड़ी हुई है, आपकी आपको बहुत स्ट्रांग फीलिंग आती है, इमोशनल एनर्जी जिसके साथ आपकी कनेक्टेड है वो मंत्र आप लगा सकते हैं। और फिर आपको येलो पेपर ले लेना है, इन्फिनिटी का साइन ड्रॉ करके अपना नाम, अपना डेट ऑफ बर्थ लिख के आपको अपनी एट विशेस लिख देनी है। आपको आपकी एट विशेस लिख देनी है। विशेस जब आप लिख रहे हैं तब आपको प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस को यूज करना है। क्यों? क्योंकि आप अपने एनर्जी को अलाइन कर रहे हैं, आप ये मान रहे हैं कि ये चीज आपको ऑलरेडी मिल गई है। ये बहुत ज्यादा मैटर करता है। आप सभी को पता है लॉ ऑफ अट्रैक्शन पूरा इसी भावना के ऊपर है। तो ये जब इमोशन आप लेके आते हैं कि ये चीज मुझे ऑलरेडी मिल गई है, मैं बहुत खुश हूँ, like I am married to my dream life partner and we are enjoying happy married life, I'm so happy. So ये जब आप इस तरीके से लिखते हो, आप विजुअलाइज करते हो, या आपने बिलीफ बना ली ऑलरेडी कि ये चीज आपके पास है, और ये बहुत ज्यादा मैटर करती है। सिर्फ प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में लिखे आप अपने कुछ इमोशंस भी एक्सप्रेस कर सकते हैं, ग्रेटिट्यूड जरूर एक्सप्रेस करें हर एक विश में, राइट। और आप अपनी आठ विशेस इस तरीके से लिख दीजिए। पॉजिटिव होनी चाहिए ऑफ कोर्स, आपको कहीं पे भी कोई भी नेगेटिव वर्ड नहीं यूज करना है, कोई भी विश आपकी पास्ट या फ्यूचर टेंस में नहीं होनी चाहिए, कोई भी ऐसे टेंस में जहां आप ही बहुत कंफ्यूज, कंफ्यूजन में है वैसा नहीं होना चाहिए। बहुत ही क्लियर सिंपल सेंटेंस में अच्छे इमोशंस के साथ आपको इसको लिखना है। जब आपकी आठ विशेस पूरी तरह से आपने लिख ली, अब आप उसको अच्छे से विजुअलाइज करें, टेन फिफ्टीन मिनट्स उसके ऊपर मेडिटेट करें, अच्छे से मूवी फॉर्मेट में देखिए, एज if वो सारी चीजें आपको मिल गई हैं, आप एंजॉय करें उसको, और इस तरीके से आप जो है यूनिवर्स के साथ कम्युनिकेट करें, है ना। यही तो अलाइनमेंट है, क्योंकि उस दिन एनर्जी बहुत पीक लेवल पे होगी, तो जो भी आप सोचेंगे, महसूस करेंगे, क्रिएट करेंगे, वो इमीडिएटली रिसीव हो जाएगा यूनिवर्स से। यूनिवर्स एकदम से उसको रिसीव कर लेगी। तो आपको अपनी एनर्जी बहुत अच्छी रखनी है, ये नहीं कि आप गुस्से में हैं, फ्रस्ट्रेटेड है और आपने इसको कर दिया। आपको अपनी एनर्जीज अच्छी रखनी है, खुश रहना। अगर आप किसी भी चीज से अपसेट है तो पहले अपने आप को काम डाउन करें, पानी वानी पी, पी लीजिए, आप अपने आप को अच्छे से रिलैक्स कर लीजिए, उसी के बाद इसको करें। जब आपको लगे आपने अब सब कुछ कर लिया है और आपने विजुअलाइज भी कर लिया है, बढ़िया हो गया सब कुछ, उसके बाद आप पेपर ना अपने तरफ इस तरीके से आप उसको फोल्ड करेंगे, राइट। अपने तरफ इसको फोल्ड करेंगे जितना हो सके, जब तक आपको करना है आप पूरा पूरा पेपर अपने तरफ इसको फोल्ड करते जाएंगे, ठीक है। और जब ये पूरा पेपर आपका फोल्ड हो गया सबसे छोटा, तब आप उसको उसके ऊपर manifestation कोड लिख दीजिए। ये manifestation कोड रहेगा ट्रिपल एट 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 एट, ये आपको लिख लेना है। उसको बाद में आप, क्योंकि आप 8 अगस्त को कर रहे हैं ना, तो 8 अगस्त को आप एट आठ को आप शुरू करेंगे। उसके बाद आपने कितना भी समय ले लिया वो कोई प्रॉब्लम नहीं है। 8 बजे सुबह में या शाम में आपको करना है।
फिर आपने 888 लिख लेना है। लास्ट में आपको इसको अपने मंदिर में या जो भी जगह है आपकी, जो भी रिलीजन के हैं आप, आपका जो भी ऑल्टर होता होगा वहां पे आपको इसको रख देना है एक डिवाइन प्लेस पे। अगर आपके पास citrine crystal tree है इस तरीके के येलो, because ये भी जुपिटर की एनर्जी है, अगर ये ट्री है आपके पास तो आप उसके नीचे भी रख सकते हैं, राइट। तो आप आठ दिन, आप सॉरी इसको 12 अगस्त तक आप इसको रखेंगे और बाद में 12 अगस्त को 8 बजे आप इसको जो है कैंडल में जला के यूनिवर्स में ब्लो कर देंगे। और जब आप ब्लो करेंगे आप फुल फेथ, बिलीफ और ट्रस्ट के साथ कि जो भी आपने ये ऑर्डर दे दिया है ये आपके पास आने वाला है, डिलीवरी आने वाली है और डिलीवरी अपने हिसाब से आएगी। तब तक आप अपने लाइफ में एंजॉय करें, कोई एंजाइटी नहीं लाना है और कोई नेगेटिव इमोशंस नहीं रखते हैं, पूरी बिलीफ के साथ कि ये मैंने दे दिया है और अब जो है ये मेरे पास आना ही है। और फिर आप देखिए कुछ ही दिनों में, हफ्तों में, महीनों में वो सारी चीज manifest होना शुरू हो जाएगी। तो आप ये manifestation रिचुअल जरूर करें, कमेंट्स में मुझे बताएं कि आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा। और फिर आप जब manifest करना शुरू कर दे तो वापस इस वीडियो पे आए, कमेंट्स पे लिखिए आपने क्या-क्या manifest किया। सभी के साथ जरूर SHARE करें, क्योंकि जब आप ऐसी अच्छी चीजें SHARE करते हैं और उनकी manifestation पूरी होती है तो उसकी ब्लेसिंग भी आप ही को मिलती है। तो इस तरीके से मल्टीप्लिकेशन में काम होता है। तो ये है 8 अगस्त का lions gate portal का manifestation रिचुअल जो बहुत ही पावरफुल है और जो आपको करना है। अभी एक और बात जो मैं भूल गई कहने के लिए, 8 अगस्त को आपने लिख लिया, आपने मंदिर में रख दिया, ठीक है, 12 अगस्त को आप उसको जला लेंगे, लेकिन आप 8 अगस्त और 12 अगस्त के बीच में क्या करना है, 9, 10, 11, 12, ये और 4 दिन आपको रोज उस पेपर को खोलना है और उसके ऊपर मेडिटेशन करना है। या अगर आप नहीं भी उसको पेपर को, आपको लगता है कि नहीं वो एनर्जी वहीं बनी रहे, तो आप सिर्फ मंदिर के सामने या जहां पे भी आपने रखा है वहां बैठ के आप जो है मेडिटेशन करेंगे वापस अपने 8 विशेस पे, क्योंकि आपको पैटर्न भी बनाना है ना। तो 8, 9, 10, 11, 12, 5 दिन है आपके पास, ब्यूटीफुल 5 डेज जिसपे आप अपनी एक पैटर्न बना लेंगे। और जब आप इसको लास्ट डे पे जब इसको आप बर्न करके ब्लो करेंगे तब तक वो आपकी पैटर्न बन जाएगी और वो पैटर्न फिर आपको उस पैटर्न को रोज यूज करना है, है ना, फिर आपको रोज ही उसको विजुअलाइज करना है, वो और ज्यादा आपके लिए फास्टर हो जाएगा। मैं आशा करती हूँ ये वीडियो आपको हेल्प करेगा अपनी manifestation को स्पीड अप करने के लिए। आप सभी को बहुत बहुत सारा प्यार, बहुत सारी ब्लेसिंग्स। जुड़े रहिए और आगे हम और ज्यादा सीखते रहेंगे। मैं और आपके लिए remedies, rituals, tips, guidance, techniques, tools लेके आऊंगी। हम और बात करेंगे सेल्फ लव के ऊपर, manifestation के ऊपर, न्यूमरोलॉजी के ऊपर। Thank you so much for listening to me. Love and blessings, Payal Mehta.